हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे HEG के शेयर प्राइस पे। फ्रेंड्स, आज इस स्टॉक में 16% से भी ज़्यादा आपको गिरावट देखने को मिली है। गिरावट के क्या रीजन रहे हैं वो हम डिटेल से समझेंगे। इस गिरावट के दो बड़े रीजन हमारे सामने निकल के आ रहे हैं। दो बड़े रीजन क्या है वो भी डिटेल से समझेंगे और साथ ही में कुछ ऐसे पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं जिससे कि आपको हेल्प मिलेगी आने वाले टाइम के लिए। फ्रेंड्स, अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर कर लेना और साथ ही में एक comment जरूर करना कि कितने प्राइस पर कितनी क्वांटिटी आपने इस की अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रखी है। बात करते हैं अभी गिरावट के। पहला गिरावट का रीजन है इनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट। ये तो आप सभी को पता चल ही गया होगा, कल इनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए थे जो कि इनकी जो प्रॉफिट है वो 67% घट के आया है, जो कि 33 करोड़ का जो प्रॉफिट है वो आया। साथ ही में आपको मार्जिन में भी दबाव देखने को मिला, 20% मार्जिन भी कम होके आया है, 8% का यहाँ पे ईयर टू ईयर यहाँ पे रहा है। उसके बाद रिवेन्यू भी 11% घट के आई है। तो आप सभी को पता चली गया क्वार्टर फोर के रिजल्ट खराब आए। साथ ही में इसकी एक न्यूज आई है जिसमें ये कंपनी डीमर्ज होने जा रही है, जिस वजह से आपको गिरावट देखने को मिली है। अब समझते हैं कि डीमर्ज की न्यूज क्या है, क्या कुछ इसकी रेशो रहने वाली है, ये पूरी डिटेल अब समझेंगे। तो चलते हैं अपडेट की तरफ। सबसे पहले तो हम अपडेट की डेट दिखा देते हैं। यहाँ पे 23 में 2024 की है। यहाँ पे HEG share price demerge ऐलान के बाद 9% तक गिरा। स्टॉक जानिए क्या आई, क्यों आई गिरावट, मतलब यहाँ पे डीमर्ज की जो बात आई है उसके बाद ही ये गिरा है। अब बात करते हैं जो डीमर्ज क्या कुछ है। यहाँ पे कंपनी ने अपने ग्रेफाइट बिजनेस को अलग करने की घोषणा की है, लेकिन इसके बाजार में स्टॉक ने नेगेटिव असर देखने को मिला है। शेयर ट्रेडिंग के दौरान 9% गिर चुका है। मतलब ये आई थी करीब 2 बजे के करीब ये न्यूज आई थी, तब 9% के करीब ये गिर चुका था उस टाइम पे। अब आगे समझते हैं कि क्या कुछ अपडेट मतलब इन्होंने बताया है। इन्होंने बताया है कंपनी के डीमर्ज का ऐलान, HCL ग्रे बिजनेस को अलग करेगी HEG ग्रे और HEG ग्रे टेक दो कंपनी होंगी। यहाँ पे कौन कौन सी कंपनी होंगी, HEG ग्रेफाइट और HEG ग्रे टेक दो कंपनियां होंगी। निवेशकों को वन रेसो वन के राशि में कंपनी के शेयर मिलेंगे। HEG के हर शेयर जो होंगे इंटीग्रेटेड कंपनी एक शेयर मिलेगा। भीलवाड़ा एनर्जी का HEG ग्रे में मार्जिन होगा। फिलहाल 94 परसेंट ग्रे बिजनेस से आता है। कंपनी के मुनाफे की प्रक्रिया क्वार्टर थ्री 2026 तक पूरी होगी। ये कब तक पूरी होगी? 2026 तक ये प्रक्रिया पूरी होगी। भाई अभी पूरी नहीं होनी है और इसी को लोगों ने नेगेटिव वे में ले लिया है। एक तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट खराब आए, साथ ही में कंपनी का डीमर्ज की आपको ये न्यूज़ मिल गई, जिस वजह से भी स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है। और जब इसका डीमर्ज होगा वन रेशो वन के हिसाब से आपको स्टॉक जो ये शेयर दिए जाएंगे। ये आप सभी को समझ में आ गया होगा कि गिरावट आपको क्यों देखने को मिली है। अब चलते हैं हम चार्ट पर और समझते हैं क्या कुछ लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आज काफ़ी गिरावट आपको देखने को मिली है, लेकिन अभी मैं आपको बता दूं क्वार्टर फोर के रिजल्ट खराब आने की वजह से अभी और भी प्रेशर आपको स्टॉक में देखने को मिल सकता है। और जो सपोर्ट रहेगा, पहला जो सपोर्ट रहेगा वो 2172 का रहेगा। उसका ब्रेक अगर कर देगा तो ये 2115 तक आता हुआ नजर आएगा। चांस है कि भाई इसको भी ब्रेक डाउन कर दे, क्योंकि रिजल्ट खराब आए जिस वजह से। और जैसा आज इसने इम्पैक्ट दिखाया है 60% से भी ज़्यादा की गिरावट का, तो प्रेशर तो नजर आ ही रहा है। वैसे स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए थे। अगर हम वीकली चार्ट ओपन करके देखें तो आप देख सकते हो स्टॉक ने रिटर्न तो काफ़ी अच्छे दिए हैं, लेकिन फिलहाल अब प्रेशर बनता हुआ नजर आ रहा है रिजल्ट के बेस पे। और साथ ही में कंपनी का डीमर्ज तो देखो भाई न्यूज़ आई है हालांकि डीमर्ज की, लेकिन कुछ ऐसा नेगेटिव नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी भाई मार्केट ने इसे नेगेटिव वे में लिया है तो भाई गिरावट आपको देखने को मिल रही है। अब नेक्स्ट रहेगा इसका सपोर्ट 1847 का। अगर भाई कुछ रिकवरी हमें देखने को मिली मार्केट में कोई पॉजिटिव न्यूज़ के बेस पे, तो भाई जो फर्स्ट जो रेजिस्टेंस रहने वाला है यहाँ पे 2329 का, अगर इससे ऊपर निकलता है तो भाई फिर ये 2739 तक ये स्टॉक जाता हुआ नजर आएगा। आप भी comment करके बताना कि भाई अब कैसा मूवमेंट देखने को मिलेगा। मेरे अकॉर्डिंग तो भाई थोड़ा सा आपको प्रेशर स्टॉक में देखने को मिल सकता है। आप भी प्लीज़ comment जरूर करें। और मैं आपको बता दूं इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।